नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, पूर्णिया के सांसद pappu yadav इन दिनों चौबीसों घंटे बाढ़ पीड़ितों के बीच दिख रहे हैं। जी हां, कभी pappu yadav live आकर के लगातार सोशल मीडिया के जरिए लोगों से रूबरू होते हैं, तो कभी जो तस्वीरें हैं वो लगातार pappu yadav की सामने आती रहती है। पिछले दिनों से कई सारी तस्वीरें pappu yadav की सामने आई, जिसमें देखा गया कि pappu yadav बाढ़ प्रभावित इलाके का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे। इस दौरान उन्होंने लोगों से बातचीत की और उन लोगों को क्या कुछ परेशानी हो रही है उस बारे में पूरी तरह से उन्होंने जानकारियां ली। इस बीच बता दें कि इन दिनों से लगातार pappu yadav बाढ़ पीड़ितों के बीच ही बने हुए हैं और जो भी उन्हें कमी दिख रही है उसे पूरा करने के पीछे लगातार जुटे हुए हैं। ऐसे में बता दें कि एक और तस्वीर सामने आ गई है जिसमें देखा जा रहा है कि pappu yadav लोगों को खाना तो बांट ही रहे हैं, लेकिन अब उन्हें यानी कि जरूरतमंदों को साड़ी और लुंगी भी बांट रहे हैं। इस बीच बता दें कि वे अधिकारियों से बात करने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। जी हाँ, निरीक्षण के क्रम में वे जहां भी पहुंच रहे हैं तो वहां की स्थिति में अगर कहीं उन्हें कमी दिख रही है या फिर खामी दिख रही है तो वे लगातार अधिकारी को फोन घुमा ले रहे हैं और इसके साथ ही साथ उन कमियों को पूरा करने, उन कमियों को दूर करने के लिए जो निर्देश है वे लगातार देते हुए दिख रहे हैं। वहीं इन तस्वीरों को शेयर करते हुए pappu yadav ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए लिखा है कि पूर्णिया जिला और किशनगंज लोकसभा क्षेत्र के अमौर प्रखंड अंतर्गत नितेंद्र पंचायत एवं आमगाछी पंचायत के नितेंद्र गांव, बालूगंज गांव, कन्हारिया, तेरदाही, रहिका टोल, मचहट्टा, कोल्हा, सिमारिया, लरहिया लाल टोली, रंगरैया लाल टोली पंचायत यानी कि तमाम पंचायतों का pappu yadav ने जो निरीक्षण है वो किया है। और इसके साथ ही उन्होंने आगे लिखा है कि उन सभी जितने भी नगर परिषद के विभिन्न गांव है सहित प्रखंड मुख्यालय में जाकर के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया और स्थिति का जायजा लिया। आगे pappu yadav ने यह भी लिखा कि इस दौरान हमने अमौर प्रखंड के सभी पंचायतों में जाकर हजारों से अधिक साड़ी, लुंगी और एक लाख रुपए नगद बांटे। साथ ही प्रत्येक पीड़ित परिवार को एक एक हजार रुपए और सूखा राशन सामग्री वितरित किए। हमने पूर्णिया जिले के अमौर प्रखंड को फसल क्षतिपूर्ति सहित बाढ़ घोषित करने की मांग की, जिसमें वरिष्ठ पदाधिकारी बायसी एसडीओ और अमौर BDO व CO से बात की। अमौर के लोग ज्यादातर दो दिनों से धरने पर बैठकर बाढ़ घोषित करने की मांग कर रहे थे, जिसे हमने पूरा समर्थन दिया अमौर में 24 पंचायत और एक नगर पंचायत है, लेकिन यहाँ सूखा राशन, नाव और कम्युनिटी किचन की कोई व्यवस्था नहीं है। महिलाओं के लिए बाथरूम की भी कोई व्यवस्था नहीं है। हमने कल से अमौर के हर पंचायत में एक एक हजार सूखा राशन सामग्री वितरित करने की बात कही ताकि लोगों को राहत मिल सके। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो pappu yadav लगातार जितने भी पूर्णिया के प्रखंड है या फिर पूर्णिया के आसपास जितने भी जिले हैं, उन सभी गांवों में जाकर के pappu yadav बाढ़ पीड़ितों की सेवा कर रहे हैं और वे लगातार सोशल मीडिया के जरिए भी एक्टिव है और इस अपने पोस्ट के जरिए वे स्थिति का जो जो पूरा जो तस्वीर है उन तस्वीरों को शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बता दें कि पिछले दिनों से लगातार जो भारी बारिश हुई उसके बाद से बिहार के कई ऐसे इलाके हैं जो कि बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। हालांकि पिछले दिनों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बाढ़ प्रभावित इलाके का निरीक्षण किया था और उनके बीच सूखा राशन भी बंटवाया था। जिसके बाद अगर बात करें pappu yadav की, तो pappu yadav इन दिनों से लगातार बाढ़ पीड़ितों के बीच ही बने हुए हैं और वे लगातार जो उनकी सहायता है बाढ़ पीड़ितों की वो करते हुए दिख रहे हैं। तो ऐसे में वे अधिकारियों से बात कर रहे हैं, उन्हें निर्देश देने के साथ ही साथ फटकार भी लगा रहे हैं। पिछले दिनों से कई सारी तस्वीरें हमने आपके साथ साझा की है, तो इसी क्रम में एक और तस्वीर pappu yadav की निकल करके सामने आ गई है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।